हेलो फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel technical for users में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप भी एक कंप्यूटर यूजर्स होंगे, आपके विंडोज़ एक्टिव नहीं होने के कारण जो है आपके desktop पे जो है विंडोज़ एक्टिव का watermark कई बार कॉर्नर पे दिखाई देता होगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। तो दोस्तों, आप सोचते होंगे कि इस watermark को कैसे हटाया जाए, और आप कई बार कोशिश किए होंगे इसको हटाने का भी, तो आपसे नहीं हटा होगा। तो चलिए दोस्तों, इसीलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस watermark को आप कैसे डिसेबल कर सकते हैं, परमानेंटली इसको कैसे आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को बिना देर करते हुए स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मेरे पास एक windows 10 का सिस्टम है, जिसमें आप यहाँ पे देख रहे हैं कि टेस्ट मोड windows 10 प्रो का watermark दिख रहा है, या हो सकता है कि आप में जो है एक्टिव विंडोज़ का watermark भी दिख रहा होगा। चाहे दोस्तों कोई भी watermark हो, अगर इस कॉर्नर पर दिख रहा है या आपके desktop पे कहीं पे भी दिख रहा है, तो उसको जो है हटाने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे सर्च में जाना है और सर्च में आपको टाइप करना है cmd। जैसे ही आप cmd टाइप करेंगे, उसके बाद आपके सामने जो है ये कमांड प्रॉम्प्ट ऐप आएगा। तो आपको इस पर राइट क्लिक करके रन एज एडमिन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये एक आएगा ऐसे, तो आपको यहाँ पे येस पे क्लिक कर लेना है और येस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है कैपिटल में बी, उसके बाद स्मॉल होगा सी डी एडिट, उसके बाद आपको डॉट एक्स, उसके बाद आपको यहाँ पे स्पेस माइनस सेट, उसके बाद कैप्स लॉक करके आपको जो है लिखना है टेस्ट साइनिंग ऑफ। तो देख रहे हैं कि यहाँ पे जो है आपके पास कमांड हमने टाइप कर दिए हैं। अगर इस कमांड में आप गलती करते हैं तो आपका काम नहीं करेगा ये कमांड, तो इसीलिए आप इसको सही से लिखें। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दिया गया है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जैसे ही ये आप टाइप कर देंगे, उसके बाद आपको सिंपल इंटर प्रेस करना है। जैसे ही आप इंटर प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पे नीचे देख रहे हैं कि द ऑपरेशन कंप्लीटेड सक्सेसफुली, इस टाइप करके एक मैसेज आएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको कट कर लेना है और कट करने के बाद आपको जो है अपना सिस्टम को रीस्टार्ट करना है। तो चलिए हम क्या करते हैं, रीस्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कि कंप्यूटर को रीस्टार्ट करने के बाद यहाँ से जो है इसका watermark हट चुका है। तो आप दोस्तों इस तरीके से किसी भी watermark को desktop पे से हटा सकते हैं।